इस वीडियो में हम लोग शुरू करने वाले हैं एक नया और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपको SSC MTS के एक्जाम में कम से कम तीन से लेके पांच नमबर तक दिलाएगा दोस्तों जितना यह टॉपिक इंपॉर्टेंट है उतना ही ज़्यादा लोग इसे जो है निगलेक्ट करते हैं किसी भी कोचिंग इस्टिूट में इसे नहीं कराया जाता लेकिन इस टॉपिक की खासियत यह है दोस्तों कि अगर आपको थोड़ी भी ग्रावर की नॉलेज है और जो बुक एप्स हैं आपकी वो थोड़ी बहुत स्ट्रॉंग है तो आप इस टॉपिक को आराम से कर सकते हैं आराम से जो है आपके तीन से लेके पांच नंबर तक आपको हो जाएंगे तो चलिए देर ना करते हैं शुरू करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं किस त पहला कोश्चन दौस्टों आपके सामने आ चुका है और पहला कोश्चन कह रहा है ही वाज बॉर्ण और इसके बाद इस पेस है और आपको दिया है आगे इंडिया अब आपको बताना है दोस्तों इसमें जो है इस पेस में क्या भरा जाएगा आपके आप शन है और ऋफ इ इंडिया यहां पर option B जो है बिल्कुत सही हो जाएगा और यह question जो था यह proposition का question था तो इसी topic से question आते हैं जैसे कि थोड़ा proposition से हैं या common error के जो noun से pronounce से या फिर vocab से question आते हैं तो बहुत ज्यादा deep आपको नहीं जाना है basic knowledge होनी चाहिए तो भी आप इस तरीके के question को कर सकते है तो पहला जो question है इसका answer होगा in India और अब चलते हैं लोग आगे और दूसरे question को देखते हैं दूसरा question दोस्तों कह रहा है neither sham और space रोहित come to the school today अब आपको बताना है इसमें क्या भरा जाएगा इस space की जगे पर but or nor and दोस्तों अगर आप देखते हैं question में तो neither दिया हुआ है और हमें यह मालूम है कि कंजेक्शन जो हमने चैप्टर पढ़ा है कि neither के साथ हमेशा nor आता है तो यहाँ पर neither है तो इस जगें पर nor आएगा option c यहाँ पर बिल्कु सही हो जाएगा और sentence कुछ इस तरीके से बनेगा दोस्तों neither sham nor रोहित come to the school today तो यहाँ पर जो option c है वो option c बिल्कु सही हो जाएगा उमीद करता हूं दोस्तों आप लोग समझ पा रहे होंगे और अब च अगला question दोस्तों कह रहा है my father is very space to me we play football every evening अब आपको बताना है दोस्तों क्या भरा जाएगा यहाँ पर friendly, friends, friends, friend like या friendship दोस्तों अगर आप चुनते हैं option a friendly तो बिल्कु सही हो जाएगा my father is very friendly to me मेरे जो पिता है वो मेरी मेरे पिता मेरे साथ बहुत जादा मिलन सार है दोस्त की तरीके friendly है to me we play football every evening तो option a आपर बिल्कु सही है और आप लोग ने देखा कि इस तरीके के questions को करने के लिए बहुत थोड़ा सा vocab सही हो तो यह हम लोग आराम से 5 नमबर जो है उठा सकते है एक्जाम में तो अब चलते हैं आगे अगला question दोस्तों कह रहा है I stay in Mumbai space 8 years अब आपको बताना इसमें क्या भरा जाएगा दोस्तों इस तरीकी की question आपने पहले भी बहुत किये होंगे बस आपको इन दो में तो आप जो sure हो जाएंगे कि option 3 और option 4 हो ही नहीं सकता ठीक है ना आप क्या होगा option 1 होगा या option 2 होगा for होगा या फिर since होगा तो देखिए यहाँ पर 8 years की बात हो रही है लेकिन कोई निश्चित समय नहीं दिया गया कि कौन से 8 years ठीक है ना तो हमें मालूम है कि ऐसी condition में for का यूज करते हैं option A जो है बिल्कु सही हो जाएगा I stayed in Mumbai for 8 years option A बिल्कु सही है और आप लोगों को अगर समझ में आ रहा है तो प्लीज लाइक करते रहिएगा अगला question आपके सामने आ चुका है और इसमें दो space दिये हुए है आपको बताना है क्या भरा जाएगा पहले में और दूसरे में what space it wonderful अब आपको बताना है क्या भरा जाएगा option देख लीजिए आप लोग 5 second का समय है आपके पास दोस्तों अगर आप चुनते हैं option 4 तो बिल्कुत सही हो जाएगा देखी पूरे sentence में बात हो रही है present continuous tense में यानि कोई काम क्रिया की जा रही है जैसे कि खाना बनाया जा रहा है what are you cooking और आप लोग जानते हैं कि जब present का कोई tense होता है तो उसमें बर्व की first form लेते हैं तो इ अहली जगह में आ जाएगा what are you cooking और फिर दूसरे में आ जाएगा smells what are you cooking it is it smells wonderful what are you cooking it smells wonderful तो दोस्तों कैसी लगी ये वीडियो अगर ये आपको अच्छी लग रही तो प्लीज लाइक करते रहेगा और अब चलते हैं आगे अगले कोईशन की तरफ please write to me space this address दोस्तों यहाँ पर जो है address सब्दा आ रहा है और आप लोग जाते हैं जब address सब्दा आता है तो हम कौन सी proposition लगाते हैं पांच सेकेंड का समय है आपके पास दोस्तों अगर आप चुनते हैं option B तो बिल्कुत सही हो जाएगा add please write to me add this address जहाँ पर address की बात हो एक निश्चित पते की बात होती है वहाँ पर हम लोग add proposition का use करते हैं please write to me add this address बिल्कुत सही होगा option B यहाँ पर बिल्कुत सही है और अब चलते हैं आगे यह दोस्तों इस वीडियो का सबसे important question है और यह जो है कई लोगों को confuse भी करता है पहला है the space of the middle school is a woman of space अब यहाँ पर दो जगें space आ रहा है दोनों और दोनों ही जगें principal सब्द भरा जाएगा अब principal के दो अर्थ होते हैं एक principal बो होता है जो हमारे school में होते हैं और एक बो principal होते हैं जिने कहा जाता है सिद्धाद नियम अब आपको बताना है दोनों में क्या भरा जाएगा दोस्तों अगर आप चुनते हैं option C तो बिलको सही हो जाएगा पहले में principal आएगा जिसका आर्थ होता है प्रधान अध्यापक ठीक है और इस principal के last में L आता है जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कि जो प्रधान अध्यापक बाला principal होता है उसके last में हमेशा L आता है तो दा principal of the middle school is a woman of principals तो यहाँ पर option C सही हो जाएगा कि जो middle school की principal है वो एक बूमेन है किसकी सिद्धानतों वाली बूमेन है यानि एक ऐसी महिला है जो सिद्धानतों की महिला है ठीक है तो बिलकुल इसी तरीके से यह सही हो जाएगा option C और मुझे लगता है यह थोड़ा सा कन्फूस कर सकता है आप लोगों को लेकिन यह बहुत अच्छा है और बहुत ज्यादा important है आपके exam में दुबारा repeat होने के chances कहीं ज्यादा है इसके तो एक बार फिर से देख लीजेगा आप लोगों को अगर ना समझ में आए तो comment box में लिख दीजेगा और अब चलते हैं आ popular search engines it is space by the internet user अब आपको बताना है यहाँ पर कौन सा वर्ड आएगा दोस्तो अगर आप चुनते हैं option a utilized तो बिल्कु सही हो जाएगा utilized का आर्थ होता है उप्योक्त यानि जो है internet users के लिए उप्योक्त है उप्योक्त किया जा रहा है और बागी के जो आप options देखेंगे उनका यहाँ पर कोई आउचित ही नहीं है जैसे कि affected का यहाँ पर कोई आ आश्टिट का आर्थ होता है दोस्तो हक्का बक्का या बहुत चक्का हो जाना तो उसका भी कोई यहाँ पर रोल नहीं है ऐसा कुछ भी नहीं है तो option a बिल्कुल सटीक बैठता है utilized option a बिल्कुल सही हो जाएगा यहाँ पर और आप चलते हैं लोग आगे कोईशन दोस्तों आपके सामने आ चुका है चाइना इस आ बिग कंट्री इन एरिया इस बिगर देन एनी अधर कंट्री इस पेस रसिया अब आपको बताना है यहाँ पर क्या भरा जाएगा चारो आपके सामने है और लोग बहुत ज़्यादा कन्फ्यूस हो जाते हैं ए डेवल सी इपी टी एक्सेप्ट ने और एक्सेप्ट में ठीक है तो देखिए क्या भरा जाएगा अगर आप चुनते हैं ऑप्शन बी तो बिल्कु सही हो जाएगा इसका आर्थ हो जाएगा के अलावा ठीक है ना चाइना एक बड़ा देश है और इसका जो छितफल है वो बड़ा है किस से बड़ा है रशिया से बड़ा नहीं है एक्सेप्ट के अलावा यानी रशिया के बड़ा है ठीक है ना तो option B यहाँ पर बिल्कुत सही हो जाएगा EXCEPT का अर्थ होता है के अलावा option B बिल्कुत सही हो जाएगा और अब चलते हैं आगे कोशन आपके सामने है दोस्तों the marks worn by the man help them their identity अब यहाँ पर यह इस्पेस दिया है आपको बताना है क्या भरा जाएगा चारो आप्शन देख लीज़िए दोस्तों जो हम marks पहनते हैं अपने चहरे पर वो हमें किस लिए help करता है वो हमें help इसलिए करता है कि हम जो है अपनी identity को छुपा सकें अपनी पहचान को छुपा सकें ठीक है ना तो छुपाने का यहाँ पर sense आएगा और इसी तरीके से conceal जो option A में देख रहे हैं conceal का आर्थ होता है छुपाना तो conceal जो है बिल्कुत सही हो जाएगा यहाँ पर और कोई भी option आप देखेंगे तो बिल्कुत सही नहीं बैटरा तो option A बिलकुस ठीक बैठता है conceal, conceal का अर्थ होता है छुपाना और जो mask पहना जाता है वो identity को छुपाता है तो option A बिलकुस सही हो जाएगा और दोस्तों ये था इस वीडियो का last question ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज कमेंट बॉक्स में लिख कर बताईएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ और like करना ना भूलेगा अगर आपको समझ में आता है तो और इस series को अगर आप continue रखना चाहते हैं ये filling the blanks जो है ये काही ज़्यादा important है आपके जो है बीए सेट की classes के साथ धन्यवाद आप सभी लोगों का